नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.R.S.Verma और आप सभी लोग का हमारे ayush homeopathic clinic Gonda के इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम माइग्रेन के लिए एक बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों, जिसको हम अर्धशीशी कहते हैं और सिंपली आप सिर दर्द कह सकते हैं। ठीक है, तो माइग्रेन की समस्या में दोस्तों क्या होता है कि हाफ साइड पेन बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, सिर का हाफ साइड पेन बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, तो उसी को हम लोग माइग्रेन कहते हैं। माइग्रेन में दोस्तों हम एक ऐसी दवा बताने जा रहे हैं जो आपके समस्या को दोस्तों हमेशा के लिए सही कर देता है। चलिए दोस्तों, दो तीन मिनट का वीडियो है, आराम से देख लीजिएगा ताकि आपके माइग्रेन की समस्या अच्छे से सही हो जाए। एक्चुअली क्या है कि आप लोग आधा वीडियो देखते हैं और बाद में बहुत ज़्यादा कमेंट्स करते हैं कि हम दवा को कैसे उपयोग करें, दवा का कौन सा कंपनी लेना है। तो ऐसा ना करें, आप दो तीन मिनट का वीडियो है, आराम से देख लीजिएगा। एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन को हम बताने जा रहे हैं दोस्तों जो कि हमेशा के लिए माइग्रेन की समस्या को सही कर देता है। ठीक है, चलिए दोस्तों दवा का हम नाम बता देते हैं, sanguinaria कैन 200 के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों। इस दवा के आप लक्षण सबसे पहले देख लीजिए, फिर उसके बाद में इस दवा का प्रयोग कैसे करना है हम बताएंगे। ठीक है, इस दवा के जो लक्षण होते हैं, अगर ये लक्षण आप में मौजूद हैं तो इस दवा का उपयोग आप कर सकते हैं। ठीक है, दाहिनी तरफ जिनको माइग्रेन में सिर का जो पेन होता है दाहिनी तरफ बहुत ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे दवा दोस्तों बहुत तेज़ काम करती है। जिन महिलाओं में मेंसेस अच्छी तरह से नहीं आता है उनमें दर्द अक्सर स्टार्ट हो जाता है, उनमें माइग्रेन की समस्या अक्सर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो जिन महिलाओं में मेंसेस के दौरान या मेंसेस सही से नहीं आते हैं, दर्द बहुत ज़्यादा होता है, उनमें माइग्रेन की अगर समस्या रहती है दोस्तों तो वहाँ पे ये दवा बहुत अच्छे से काम करती है। चलिए दोस्तों अगला पॉइंट हम बता देते हैं। सूरज के धूप से दर्द बहुत ज़्यादा होने लगता है। अगर आप बाहर निकलते हैं, सूरज का धूप लगता है दोस्तों तो बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों ये दवा बहुत तेज़ काम करती है। दर्द पीछे से शुरू होता है और दाहिनी आँख या कनपटी पे जाके रुक जाता है। बहुत अच्छा सिम्टम इस मेडिसिन का दोस्तों। अगर आपको यहाँ दोस्तों पीछे से ऑसिपिटल रीजन होता है, यहाँ पे, यहाँ से अगर आपका दर्द स्टार्ट होता है और दाहिनी आँख पे या कनपटी पे जा करके रुक जाता है और पेन बहुत ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे भी ये दोस्तों मेडिसिन बहुत तेज़ काम करती है। जी मचलाता है और उल्टी होता है। अगर आपको पित्त की हरे रंग की उल्टियाँ हो रही दोस्तों तो वहाँ पे भी दवा बहुत अच्छे से काम करती है। सुबह से दोपहर तक इसका दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ता है और शाम होते ही आराम हो जाता है दोस्तों। अगर ऐसा आपको हर सातवें दिन अक्सर देखने को मिल रहा है दोस्तों तो ये दवा उसके लिए बहुत अच्छी दवा मानी जाती है। दोस्तों जो रोगी होता है उसको बहुत ज़्यादा आवाज़ और रोशनी एकदम सहन नहीं होती है। रोगी को झुकने से, जब वो झुकता है तो पेन बहुत ज़्यादा होने लगता है, ऐसा लगता है कि पूरा सर फट जाएगा। ऐसा अगर सिम्टम आप में पाया जा रहा है, ऐसे सिम्टम्स अगर किसी जानने पहचानने वाले को दोस्तों है तो उनको ये दवा दोस्तों बहुत तेज़ काम करने वाली है। चलिए दोस्तों इस दवा के प्रयोग के बारे में हम बता देते हैं।
इस दवा को कैसे प्रयोग करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस दवा को किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से आप ले लीजिएगा। मैंने बगल में पिक्चर लगा दिया है, आप लोग इस मेडिसिन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको दवा ढूंढने में परेशानी ना हो। किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे जाएंगे या किसी होम्योपैथिक क्लिनिक पे भी अगर आप जाते हैं तो यह दवा आपको आराम से मिल जाती है। अब कुछ लोग पूछते हैं किस कंपनी का दवा लेना है दोस्तों, जैसे कि हम हर वीडियो में बता देते हैं कि अगर आपको डॉक्टर रेकवेग की दवा मिल जाती है, डब्ल्यू एस आई की मिल जाती है या एस बी एल की मिल जाती है, तो इन तीन कंपनियों में से कोई भी कंपनी का दवा आप ले लीजिएगा, सील पैक दवा लीजिएगा। इस दवा का प्रयोग कैसे करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, पाँच बूंद जो दवा है, पाँच बूंद दवा आधे कप पानी में दोस्तों आपको डाल लेना है, होता है। और ये अगर हल्का गुनगुना पानी हो तो बहुत अच्छी बात है। पाँच बूंद इसमें डाल लीजिए आधे कप पानी में दोस्तों, और सुबह खाना खाने से पहले या खाली पेट आप ले लीजिए, और शाम को, ठीक है, दो टाइम इस दवा का सेवन करना होता है। पाँच बूंद आधे कप गुनगुने पानी में डाल लीजिए सुबह खाना खाने से पहले और शाम को भी खाना खाने से पहले आप चाहे तो खाली पेट इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों जब आप खाना खाने से पहले या खाली पेट दवा का उपयोग करते हैं, दवा और अच्छे से काम करती है, ठीक है। तो इस तरह से इस दवा का प्रयोग करना है। अगर दोस्तों आपका जानने पहचानने वाला कोई इस तरह से बहुत ज़्यादा परेशान है तो उन तक मेरा वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आप लोग वीडियो देखने में खो जाते हैं और इधर रेड कलर का सब्सक्राइब का जो बटन दिया गया है दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों बगल में बेल आइकॉन है, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी ऐसे नॉलेजेबल वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। अगर किसी प्रकार का आप कमेंट्स करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कोई वीडियो हमसे अपलोड करवाना चाहते हैं दोस्तों, नीचे कमेंट में जा कर के कमेंट्स जरूर कीजिएगा। कमेंट का रिप्लाई दोस्तों हम बहुत जल्द करते हैं। अगर आप किसी वीडियो का डिमांड करते हैं तो उसका वीडियो मैं अगले दिन अपलोड कर देता हूँ। आज के लिए इतना है दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में अगले मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप अपने आसपास साफ सफाई रखिए, कचरा ना फैले, पॉलीथीन का उपयोग ना कीजिए, वातावरण को स्वच्छ बना रखिए, खुद भी स्वस्थ रहिए। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।